हेलो दोफतो वन्स अगिन वेलकम बैक टो दे चैनल केसंड टॉक्स आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन मार्केट में लौंच होने वाली ऐसी बाइकों के बारे में जब खो एक से दो मिनों में लौंच होते वे देखने को मिल जाएगी अपनी इंडियन टू मिलेंगे इन सबी बाइकों में इसलिए अगर आने वोले टैम में किसी भी न्यू बाइक को पचेस करने वाले हो तो आप मेरी इस वीडियो को बिना स्क्रिप्ट करें अन तक दो देख लेना और अगर आपको कोई भी फदर कोरी होती है किसी भी बाइक से रिलेटेड तो आ इस बाइक को फिलाल में ही हीरो मोटो को अपने टीज कर दिया है पूरी शोशल मीडिया पर और ये बाइक आपको दोस्तों आने वाले कुछी दिनों में लोंच होते वे देखने को मिल जाएगी वैसे जो बाइक के टेकनिकल फीचर्स है उनमें कोई भी चेंजिस नहीं करे लेकिन जो बाइक के कलर्स और ग्राफिक्स होने वाले है उसमें आपको काफी चेंज देखने को मिलेगा एक तरह से कहा जाए तो हीरो इस बाइक को थोड़ी सी और ज्यादा प्रीमिम बाइक बना रही है तो बात कर लेते हैं बाइक के लोंच के बारे में ये बाइक दोस् की है और आने वाले कुछी दिनों में ये बाइक भी आपको लोंच होते हुए देखने को मिल जाएगी तो चलिए बात कर लेते हैं 2021 डॉमिनार 400 में आने वाले चेंजिस के बारे में कि आखिर बाइक में क्या कुछ चेंजिस आएंगे क्या बाइक की पावर को इंक्रीज कर जाएगा या नहीं डॉमिनार 400 न्यू मोडल के डिजाइन को दोस्तों 20 से 30 पसंट चेंज करा जाएगा और आपको बजाज की तरफ से नए कलर्स भी देखने को मिलेंगे बजाज डॉमिनार 400 में और बाइक के बोड़ी पार्ट को थोड़ा सा और ज्यादा प्रीमियम और म लेंगे तो फिलाल बाग करते हैं बाइक के इंजिन के बारे में इंजिन को दोस्तों सेम रखा जाएगा पुराने वाला ही आपको इंजिन देखने को मिलेगा बजाज डॉमिनार 400 में लेकिन अपकी बार पावर को थोड़ा सा इंक्रीस करा जाएगा जो पावर अभी आप आपको दोस्तों 42 से 43 BHP की देखने को मिले 2021 बजाज डॉमिनार 400 में इंजिन बेशक दोस्तों पुराना होगा लेकिन पहले वाली डॉमिनार 400 से काफी बेटर होगा ओवरॉल परफॉर्मेंस के मामले में और बात रही दोस्तों बाइक के फीचर्स की तो आपको 2021 बजाज ड करा जाएगा ताकि यह बाइक एक प्रॉपर क्रूसर बाइक का लुक दे सके और बात रही बाइक के सेस्पेंशन की तो आपको बाइक के फ्रंट पार्ट में 43 mm के यूश्टी फोक देखने को मिलेंगे और बाइक के रियर पार्ट में मोनोशॉक अब्सोर्बर का यूज कि जाएगा जो की फिलाल में दोस्तों यूश करा जागा रहा है डॉमिनार 400 में तो यह है दोस्तों कुछ मेंजर चैंजिस जो आपको देखने को मिलेंगे better opinion 4100 में और 2021 बजै ability भॉच्पिप्ति में चलिए फाननेली अब हम बात कर लेते हैं बाइक के लॉंच के बारे में और बाइक के लॉंच होने पर इस वाइक का क्या नया प्राइस रखा जाएगा उसके बारे में ये वाइक दोस्तों आपको अक्टूबर के एंड में या फिर नमोंबर के स्टार्टिंग डेंस में लॉंच होते वे देखने को मिल जाएगी और लॉंच होने पर इस वाइक का की W175 इस वाइक की भी दोस्तों टैस्ट राइडिंग स्टार्ट हो चुकी थी इंडियन टूलर माकेट में तो ये भी आपको 2021 के एंड से पहले लॉंस होते हुए देखने को मिलेगी तो चलिए बात करते हैं कावसा की W175 के बारे में इस वाइक में 177 CC का एर कूल सिंगर स्ल किलो मेटर परा तक की टॉस्पी तक जा सकती है और बात करें बाइक के फीचर्स के बारे में तो आपको बाइक में 5-speed gearbox मिल जाएंगे सिंगल चैनल एबेस रहेगा दोस्तों आप सभी की सीफटी के लिए और कॉंसोल इसमें फुली एनलोग होगा और स्टेल वाला जिसमें आपको सभी basic function show हो जाएंगे बाइक से related और बाइक के suspension में इसके front पार्ट में telescopic fork और यह पार्ट में dual adjustable shock absorber रहेंगे जो कि दोस्तों काफी जदा बेटर रहने वाले हैं अगर आव इस बाइक को थोड़ी बहुत off-roading के लिए भी यूज़ करते हो बाकी दोस्तों इंडोने के बारे में तो इसके front part में halogen bulb का यूज़ किया जाएगा बाकी दोस्तों आपको बाइक के सभी पार्ट में LED लैट का काम देखने को मिलेगा कावा साकी की तरफ से और कावा साकी डबलू वन सेंपर के टायर साइस की बात करे तो इसके front part का टायर होगा 80 x 100 mm का और यह पार कि आपको इसमें ground clearance मिल जाएगी और इसके seat height होगी 780 mm की जोगी बिल्कुल favor में रहेगी short order के लिए उनको बाइक को operate करने में दिक्कते नहीं आएंगी और आपको दोस्तों बाइक में 13.5 लेटर की fuel tank capacity मिल जाएगी और यह बाइक आपको 40 से 45 किलोमेटर पर लेटर का mileage दे देखने को मिलेगी इंडियन टूबलर मार्केट में और लॉंच होने पर इस बाइक का प्राइस सका जाएगा एक लाग पचास हजार से एक लाग सता हजार के action price पर जो कि आपको ओन रोड यह बाइक एक लाग असी हजार से एक लाग रब्बे हजार के प्राइस पर अविल और भी बाकी बाइक के लॉंच होगी जिनको पहले इंडियन टूल मार्केट से डिसकंटिन्यू कर दिया गया था तो दोस्तों फिलाल में हम बात करते हैं बैनली TNT 302S के बारे में बाइक में दोस्तों 300cc का लिक्विड कूल इल्न ट्विन सेलेंडर डी ओ से इंचन का यू फिचर्स की तो आपको इस बैक में 6-speed gearbox transmission मिल जाएंगे डूल चैनल ABS दोस्तों रहेगा आप सभी की safety के लिए और बाइक में बड़े साइस का आपको fully digital instrument console मिल जाएगा जिसमें आपको speedometer, odometer, tachometer, trip meter, gear position, indicator, ABS, light time and feel good जैसे सारे basic function show हो जाएंगे बाकी बाइक के additional feature में आपक इसके front part में upside down focus देखने को मिलेंगे और इसके rear part में monoshock absorber का use किया जाएगा लेकिन अब की बार दोस्तों आपको bike में fully LED lightning देखने को मिलेगी Benelli की तरफ से bike के हर पार्ट में और एक बार इस bike के rivals के बारे में बात कर लेते हैं जब यह bike Indian market में launch होगी तो दोस्तों यह bike Indian market म में होगी 165 mm की और seat 8 होगी 785 mm की जो की बिल्कुल favor में रहेगी short rider के लिए उनको bike को operate करने में दिखते नहीं आएगी और आपको bike में fuel tank capacity मिल जाएगी 14 लिटर की और यह bike आपको 30 से 35 km पर लिटर का मालेस देदेगी city riding में तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं bike के price के बा level हो जाएगी अगली bike के दोस्तों कावा सागे की तरफ से एक और बैक जो आपको November से December के मन्त में launch होते वे देखने को मिलेगी अपनी Indian market में इस bike को दोस्तों फिलाल में ही reveal करा गया है और यह bike आने वाले कुछ ही मैनों में पूरी global market में launch होगी तो चलिए बात करते हैं काव न्यूटन मीटर का 6700 RPM और बात करें bike के features के बारे में तो आपको bike में 6-speed gearbox मिल जाएंगे single channel ABS रहेगा आप सभी की safety के लिए और bike के additional feature में आपको कई सारे features देखने को मिलेंगे कावसाके की तरफ से और bike के suspension में इसके front पार्ट में 41 mm के telescopic 4 का यूज किया जाएगा और यह प पूरी तरह से old lady रहने वारी है आपको कोई भी further expense करें जोड़त नहीं पड़ेगी bike में और बात करें bike के dimension की तो इस bike का cover होगा 187 kg का 125 mm की ground clearance होगी और इस bike की seat rate होगी 820 mm की जो की बिल्कुल favor में नहीं रहेगी short rider के लिए उनको bike के operate करने में थोड़ी बहुत दिक्कते का जाएगा 7,50,000 के on road price पर तो एती दोस्तों आज के वीडियो इंडियन टूवल मार्केट में launch होने वाली bike के बारे में जो आपको एक से दो मेनों के अंदर launch होते वे देखने को मिलेगी I hope आपको वीडियो पसंद आयोगी और पसंद आयो तो वीडियो को लाइक जो कर द सबसे पहले आपके पास आए तो बस्यार दोस्तों आज के लिए इतना ही बाकी कल दुबारा से मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ